हेलो दोस्तों, जब भी आप आपके एसर के लैपटॉप को ऑन करते हो तो वह स्क्रीन पर कुछ इस तरीके से No Bootable Device का एरर शो अप करता है। तो दोस्तों, इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें? दोस्तों, जब भी आपके एसर के लैपटॉप में कुछ इस तरीके से एरर शो अप होती है तो इसे सॉल्व करने के लिए मैं आपको बताने वाला हूँ दो मोस्ट इम्पोर्टेंट ट्रिक। हेलो दोस्तों, यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको फंक्शन की F2 button press करें, जो कि एसर लैपटॉप के बायस बायस सेटिंग होती है। यदि दोस्तों वहाँ इंटर नहीं होती है तो इसके बाद control alt and delete button press करें। Then दोस्तों F2 button press करें, जहां पर दोस्तों आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस शो अप होगा, जिसमें आपको आपके सिस्टम की प्रोसेसर की इंफॉर्मेशन, जैसा कि यहाँ I three four generation है, और मोस्ट इम्पोर्टेंट HDD और SSD जो भी आपके लैपटॉप में इंस्टॉल है उसका पार्टीशन और उसकी प्रॉपर्टीज शो अप होगी। जैसा कि यहाँ पर WDC की पाँच सौ जी बी की हार्ड डिस्क इंस्टॉल है। मीन्स दोस्तों इस कंडीशन में आपकी हार्ड डिस्क प्रॉपरली ओके है। और दोस्तों यदि यहाँ पर कुछ भी शो अप नहीं होता है तो दोस्तों आपकी हार्ड डिस्क या SSD ख़राब हो चुकी है, जिसे चेंज करके चेक करें। और दोस्तों यदि यहाँ पर आपकी हार्ड डिस्क या SSD show up हो रही है तो इसके बाद boot option B double O T boot option में जहाँ पर भी आप देख सकते हैं फर्स्ट बूट फर्स्ट नंबर पर H D D W D C show up हो रही है, मीन्स आपकी हार्ड डिस्क ओके है। इसके बाद दोस्तों सेकंड ट्रिक जो कि बूट मोड यदि UEFI पर हो तो इसे इंटर करें, जहां पर आप देखेंगे आपके सामने लेगेसी ऑप्शन शो अप होगा, जिस पर इंटर करें। Then okay पर क्लिक करके इसे सेव कर ले। जैसा कि आप देख पा रहे हैं बूट मोड जहां पर UEFI था वहां पर लेगेसी आ चुका है। Then दोस्तों फंक्शन की F10 press करें, आपके सामने save confirmation change and exit now का ऑप्शन शो अप होगा, जिस पर इंटर कर दे, आपका लैपटॉप ऑटोमेटिक रिस्टार्ट होगा।
जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और आपका लैपटॉप का विंडोज़ प्रॉपरली वर्क करने लगेगा। दोस्तों, यहाँ प्रॉब्लम मोस्ट आपके लैपटॉप की बैटरी प्रॉपर वर्क नहीं करने की वजह से आपके बायस की सेटिंग चेंज हो जाती है, जिसकी वजह से यहाँ प्रॉब्लम आपको बार-बार आ सकती है। यदि आपको यह प्रॉब्लम बार-बार आती है तो आपके लैपटॉप की बैटरी चेंज करके चेक कर सकते हैं। दोस्तों, इसी तरह आसान एंड यूनिक ट्रिक सीखने के लिए हमारे साथ बने रहे। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर एंड यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करना ना भूलें। Thanks for watching.